और दोस्तों क्या आल है मेरा नाम है नितिन और मैं आगया आप सभी के लिए लिए को नई फ्रेश वीडियो अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर जैसा कि आप सभी को पता है कि वीवो ने आज मार्केट में एको ने स्मार्फोन अनाउंस कर दिया वह स्मार्फोन है वीवो यूट एजो ईऑन की अन्यूज अनिस्टोपेबल यू यूट्व को टार्गेट करने वाली नई सीरियस है उसका सब्सक्राइब अभी कुछ महीने पहले ही विवो ने यूटेन अनाउंस किया था मैं आप लोग चीज जो एक्जेक्ट वीवो की तुवारा अनाउंस की कई प्राइसिंग है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन डाल दिया वहां चेक कर सकते हैं मेरे अपिनिन में 12-14000 की रेंज का फोन रहेगा इस फोन के अंदर आपको मिल जाता है यहां पर आप देख रहे होगे प्राइस कटा हुआ यह एंबार्गो यूनिट है लेकिन जो इस पर्टिकुलर डिवाइस का जो प्राइस है वह मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है आप नीचे जाके चेक कर सकते हैं अब फटा-फट से इस बोक्स की यह करका इस बोक्स के अंदर आपको मिल जाएगा यह जो टीप यू बैक केस है वो प्लास्टिक का साथ में यह सिम एक्टर टूल है यह कुछ डॉक्यमेंटेशन है इनको भी साइड में रख देते हैं उसके बाद आपको बोक्स के अंदर देखने को मिल जाता है यह वीवो साथ की साथ आपको मिल जाएगी यह मिल जाएगी माइक्रja 2 पहल जाते हैं आपको बोक्स के अंदर मिल जाते है अप काफी सुनल रिखता है प्लास्टीक बिल्ड कौलिटी है आपको यहा पर viva के ब्रेंडिंग देखने को मिल जाती है के नीचे की तरफ उपर के तरफ आपको बीच में फिंगर्प्रिंट सेंसर मिल जाएगा साइड में आपको कैमरा मॉडियो मिल जाएगा LED फ्लेश ट्रिपल कैमरा सेटप है कैमरा स्पेसिफिकेशन की बात अभी मैं आगर वीडियो में करने वाला हूं अभी हम लोग के फॉन प्राइमरी माइक्रोफोन मिल जाता है साथ में आपको यहां पर 3.5 mm का ओडियो जैक भी मिल जाता है माइक्र यूस्बी के साइड में आपको दो नट्स में मिल जाते हैं स्क्रूज जो है स्पोर्ट को सेट करने के लिए लगाए गए हैं वहार की तरफ एक्सपोजड है ब आगे बढ़ जाते हैं और फोन के इंटर्नल की बात कर लेते स्पर्सिफिकेशन की बात कर लेते देख लेते हैं विवो ने इसके अंदर क्या क्या चीज़ें लगाई है आपको विवो यूट के अंदर देखने को मिल जाता है Qualcomm Snapdragon 675 प्रोसेसर साथ में यह फोन दो वैरियं आप इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर देख पा रहे हैं वो है Blaze Blue और यह फोन जो है मैं आपको बता दूँ कि Funtouch OS 9 के साथ आपको देखने को मिल जाता है विचिस बेस्ट ऑन Android 9 Pie साथ के साथ आपको future की updates भी इस फोन पर मिलती रहेगी प्रोसेसर और storage के बाद बात कर लेते है फोन के डिस्प्ले की आपको इस फोन के अंदर 6.53 इंचिस का दिस्प्ले को मिल जाता है इसके इसके इनदर नाइट मोड भी है उसके अलावा 8MP का सूपर वाइड एंगल है और साथ के साथ 2MP का सूपर मैक्रो लेंस भी दिया गया है और फ्रंट के सेलफी कैमरा क रियर में जो है वो LED फ्लेश दिया गया है कैमरा के बाद में अगर बैटरी की बात की जाए तो आपको इसके अंदर 5000 मेंच की बैटरी देखने को मिल जाती है साथ आपको इंदा बोक्स 18 वोट का डूल एंजिन फास्ट चारजर में मिल जाता है जो कि 5000 1000 mh की बैटरी को फटाफट से शार्ज कर सकता है बैटरी के बाद में अगर बाकी बचे फीजर की में बात करूं तो आपको इसके अंदर ट्रिपल स्लोट मिल जाता है जिसके अंदर आप लगा सकते हैं साथ का डेडि के सेपरेटली माइक्रों के अंदर देखने को मिल जाता है तो मोटा-मोटी आपको इस फो चीज है जो एक यह फोन जो है यूथ को टार्गेट इड़ा तो कंपनी ने ध्यान में रखे इस फोन के अंदर इतने ज्यादा ज्यादा फीचर वह पैक कर सकते थे वह सारे सारे के सारे फीचर फोन में लगाने की कोशिश की है बोड़ी जो है वह प्लास्टिक की है वेड जो वह 93 जो है यह फोन के परफॉर्म करते ही है और आपको बोलते हैं कि वैल्ली फोर मनी पैकेज वह पैकेज मिल जाता आपको इस फोन के देखने के लिए हाला कि जो डेलाइट है उसमें डिस्पले आपको थोड़ा सा परिशान कर सकता है लेकिन वह कोई बड़ी बिग डील नहीं है बाकि मोस्ट वड़ाइम डिस्पले जो है वह बहुत अच्छा परफॉर्म करता है अब 675 इसके अंदर प्रोसेसर है तो आप अगर गेमिंग कर लावा जो इमेज प्रोसेसिंग वह बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है तो जो आपके शोट्स आप लोगे इसके कैमरा से वह बहुत ही अच्छे निखर के आएंगे उभर के आएंगे और आपको फोटो सोशल मीडिया पर शेयर करने में मज़े भी आएंगे दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए नोटिफिकेशन बैल आइकन वह फटाफट से प्रेस कर दीजिए उसके लाव अगर कोई कुश्चंस और क्वेरिस डाल सकते हैं मैं सोशल मीडिया पर मेरी प्रोफाइल की जो लिंक्स हैं इस्टाग्राम और ट्विटर के वह नीचे डिस्क्रि और मुस्क्राते रहिए